Chhattisgarh विधानसभा में आज नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर चरणदास महंत ने हसदेव वन परिक्षेत्र में पेड़ों की कटाई का मामला उठाया, जिसके लिए स्थगन प्रस्ताव की सूचना दी गई। स्थगन प्रस्ताव पर चर्चा करने की मांग की गई, पर विधानसभा अध्यक्ष ने इसे स्वीकार नहीं किया, जिसके बाद विपक्ष के विधायकों ने खूब नारेबाजी की। विपक्ष के हंगामे के चलते कार्रवाई को पाँच मिनट के लिए स्थगित भी करना पड़ा। इस पूरी कार्यवाही में स्थगन प्रस्ताव की सूचना देते हुए महंत ने कहा, नई सरकार गठन से पहले ही वन अधिकारियों ने पंद्रह हजार से ज्यादा पेड़ों की कटाई की अनुमति दे दी थी। पेड़ों की कटाई से सीधा मानव और हाथी द्वंद्व बढ़ेंगे। तो वहीं पूर्व मुख्यमंत्री bhupesh baghel ने कहा, विधानसभा में सर्वसहमति से अशासकीय संकल्प पारित होने के बावजूद पेड़ों की कटाई हुई है। पता नहीं कौन सी अदृश्य शक्ति है कि पेड़ों की कटाई सरकार के बनने से पहले ही शुरू हो गई। तो वहीं गोबर खरीदी बंद हो गई, तोड़फोड़ शुरू हो गया। पेड़ कटाई की वजह से कई जिलों में सिंचाई भी प्रभावित हो गई।
आज विधानसभा में विपक्ष के द्वारा स्थगन लाया गया था, जिसमें पूर्व पिछले विधानसभा सत्र में एक अशासकीय संकल्प लाया गया था, जिसमें हसदेव अरण्य क्षेत्र में कोल ब्लॉक न खोले जाए, इसके लिए अशासकीय संकल्प लाया गया था और सर्वसम्मति से विधानसभा में पारित किया गया था और उसके अनुरूप भारत सरकार को उसको पत्र भी लिखा गया था। उस उसके बाद वहाँ कोई कटाई नहीं हुई थी। नई सरकार बनने के बाद अंधाधुंध पेड़ों की कटाई हो रही है, नए खदान खोले जा रहे हैं। इस मामले में विपक्ष द्वारा स्थगन लाया गया, लेकिन ये सरकार बिल्कुल सुन नहीं रही है। लगातार जंगल काटे जा रहे हैं, लोग चिंतित हैं अपने भविष्य को लेकर, लेकिन इसे अग्राह्य कर दिया गया और हम लोग इसमें हजारों आदिवासी परिवार उजड़ेंगे, लाखों पेड़ कटेंगे और सबसे बड़ी बात, जो हसदेव बांध है, हसदेव बांगो बांध, वो आ, पटेगा और जिससे चांपा, जांजगीर, सक्ती, रायगढ़, बिलासपुर, कोरबा जिला की सिंचाई प्रभावित होगा। आने वाले भविष्य में इसका बहुत बड़ा खामियाजा छत्तीसगढ़ के लोगों को उठाना पड़ेगा, चाहे किसान हो चाहे आदिवासी हो। और इसी मामले में हम लोगों ने स्थगन लाया था और हमारी बात नहीं सुनी गई।
हम सब बेल में गए और सारे विपक्ष के सदस्य निलंबित हुए।
इस पूरे मामले पर बीजेपी भी कहां चुप रहती। बीजेपी के वरिष्ठ विधायक धर्मजीत सिंह ने क्षेत्र की स्थिति को स्पष्ट करते हुए बताया कि इकसठ गांव विस्थापित हुए थे, तब उस क्षेत्र का बांगो बांध बन पाया था, लेकिन सारे विकास के काम तब सिर्फ गंगरेल बांध में हो रहे थे। उन्होंने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि rahul gandhi ने जिस चबूतरे पर भाषण दिया था, उस किसान को भी बेदखली का नोटिस पिछली सरकार ने दिया था। पिछली सरकार इन पेड़ों को काटने के लिए आरी छोड़कर गई है।
नहीं, आरोप मुझ पर नहीं है। पूर्ववर्ती सरकार के लोग जो आज विपक्ष में बैठे हुए हैं, उन्होंने अपने कर्मों पर ध्यान नहीं दिया और स्थगन ले आए। मैं आपके माध्यम से स्पष्ट कर दूं कि आदिवासियों को, नौजवानों को हसदेव अरण्य जैसे गंभीर मामले पर तीन तीन दिन तक पुलिस रिमांड में रखकर बगैर बताए और तीस हजार पेड़ कटवाने वाले आज स्थगन मांग रहे हैं। जवाब तो उनको देना चाहिए। जवाब उनको भी देना चाहिए कि वन अधिकार समितियों के अनुशंसाओं को निरस्त करते हुए पूर्ववर्ती इन्हीं के वरिष्ठ नेता जयराम रमेश जी ने जो इस खदान को खोलने की सहमति दी थी, उस पर भी इनको जवाब देना चाहिए। मैं इनसे जवाब मांगना चाहता हूं कि दो हज़ार उन्नीस में बीस पंचायतों की ग्राम सभाओं की जो सहमति असहमति के रूप में दी गई थी, फर्जी सहमति ली गई थी, उस पर भी इनको जवाब देना चाहिए कि उस पर इन्होंने निराकरण या जांच क्यों नहीं बैठाई। आज हसदेव के मामले पर छाती पीटने वाले लोग पहले अपने पुराने किए गए कार्यों पर अवलोकन कर लें और फिर छत्तीसगढ़ की जनता को और खासकर वनवासी आदिवासी बंधुओं से माफी मांगें कि जिन्होंने पूर्व में गलती की।
बहरहाल ये तो हुई सदन की बातें। हसदेव अरण्य को लेकर प्रदेश में सड़क से लेकर सदन तक लगातार लड़ाइयां चल रही है। लोग अपनी बातें हर फोरम पर रखने की कोशिश कर रहे हैं। हसदेव अरण्य को छत्तीसगढ़ का फेफड़ा कहा जाता है। अब देखने वाली बात यही होगी कि छत्तीसगढ़ का फेफड़ा कहे जाने वाले जंगल बच पाते हैं या कोयला पूर्ति के लिए पूरे प्रदेश के इकोसिस्टम को बलि दे दी जाती है। छत्तीसगढ़ से lokmat के लिए स्वाति कौशिक की रिपोर्ट।